चलो एक सवाल का जवाब दो, मतलब अगर ये सवाल का जवाब आपने दे दिया तो मान लूंगा कि आपसे बड़ा होशियार व्यक्ति संसार में कोई नहीं है। बताओ, पच्चीस फरवरी 1931 को कौन सा दिन था? हैं सर क्या पूछ रही है? 25 फरवरी 1931 को मैं क्या, मेरे पिताजी भी नहीं पैदा हुए थे। भाई मेरे भी पिताजी नहीं पैदा हुए तब तक तो। लेकिन अगर हमारे पास ऐसी कुछ टेक्निक आ जाए जिससे हम किसी भी साल का किसी भी दिन के बारे में जानकारी पता लगा सके तो कितना मजा आएगा, है कि नहीं? बस यही ट्रिक हमने सीखी थी, यही पूरा कॉन्सेप्ट हमने सीखा था पिछले सेशन में जब हमने कवर किया था कैलेंडर के टॉपिक को, जहां पे हमने बहुत सारे सवालों के जवाब ढूंढे थे। आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं? आज के सेशन में हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और पढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.2 को, जहां पे आपको मिलते हैं बहुत सारे questions on the same concept of calendar. स्वागत है आपका Magnet Brains पे, मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session. Students, Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा एजुकेशन प्रोवाइड कराता है एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारे सारे लेक्चर्स, मतलब ये वाला, इसका पिछला वाला, अगला वाला, सारे के सारे देख सकते हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे यूट्यूब चैनल से या फिर वेबसाइट से या फिर हमारी ऐप से भी। इन तीनों में से किसी भी माध्यम को कितने भी दिनों तक यूज करो, कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं पड़ती है। चलिए, ये तो हो गई मैंडेटरी जानकारी। अब आ जाते हैं सवालों के जवाब की तरफ। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो हमसे क्या उम्मीद कर रहा है? वो हमसे उम्मीद कर रहा है कि कुछ तारीख दी है और हमें बताना है कि इन तारीख पे कौन सा दिन होगा। कुछ नियम जो आपको यहाँ पे याद होने चाहिए, अगर नहीं याद है तो नीचे देखो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिछले सेशन का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उन सारे रूल्स को रिवाइज कर सकते हो। चलिए, फोर्थ ऑफ जनवरी 2002 को कौन सा दिन था ये आपको पता लगाना है अपने पहले सवाल में। कैसे सॉल्व करेंगे इसको? तो देखिए सर, इसको सॉल्व करने की टेक्निक बहुत सिंपल है। सबसे पहला रूल तो ये कि सबसे निकटतम वो साल ढूंढिए जिस जो कि 400 से डिविजिबल हो। किससे? 400 से, ना 4 ना 100, बल्कि 400 दोनों से डिविजिबल हो। तो वैसा ईयर जो इसके आसपास होगा वो होगा 2000। ठीक है, वो क्या होगा सर? वो होगा 2000। ठीक है, अब सर आपने ऐसा क्यों करवाया? क्योंकि मेरे लाल देखो, रूल बहुत सिंपल है। जब आप ऐसा ईयर ढूंढते हैं जो कि 400 से डिविजिबल है, आपको यहां पे ये गारंटी हो जाता है कि यहां पे एक भी ऑड डे नहीं है। सर ऑड डे का मतलब, मतलब वीक पूरा होने के बाद एक्स्ट्रा दिन। फॉर एग्जाम्पल, एक नॉर्मल कैलेंडर में तीन दिन होते हैं। कितने? तीन सौ पैंसठ दिन। जब आप इसको सेवन से डिवाइड करोगे कितना होगा चेक करो सर, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, बचा यहाँ पे वन फिफ्टीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, आया यहाँ पे वन, तो आपका वन डे रिमेनिंग बच गया। आपके 52 वीक्स पूरे हो गए, वन डे एक्स्ट्रा बच गया, है कि नहीं? तो ये जो एक्स्ट्रा वन डे बचा इसे आप कहते हो ऑड डे। अब जो ईयर 400 से डिविजिबल होता है उस ईयर में, जो कि चार साल चार सौ साल में एक बार आता है, उस ईयर में एक भी ऑड डे नहीं होता, ठीक है। मतलब 2000 में एक भी ऑड डे नहीं हुआ होगा, पूरा सिस्टमैटिक मैनर में फिनिश होके जीरो ऑड डेज बचे हैं। अच्छा, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसा नहीं है कि कैलेंडर हमेशा मंडे से शुरू होता है ना, calendar is a continuous process. मतलब अगर 1946 का 31 जनवरी है वो वेडनेसडे को आया है फॉर एग्जाम्पल, तो फर्स्ट ऑफ जनवरी थर्सडे से शुरू होगा। ये नहीं कि वो पूरा हफ्ता फिर ब्लैंक जाएगा ना, वापस वो वहीं से शुरू होगा। इसीलिए कंटिन्यूस पैटर्न में चलते समय ऐसा नहीं होता कि हर साल के एंड में एक ही ऑड डे बचेगा, वो साइकिल चलती जाती है। और कुछ ऐसे ईयर्स होते हैं जहां पे एक भी ऑड डे नहीं बचता है, और वो होते हैं those years which are divisible by 400, ठीक है। अब यहां देखो 2002 तक जाना है हमें, तो आप गए 2001 से 2000, 2000 से 2001 पे, एक साल में एक आपका ऑड डे। फिर आपको उसमें 2002 में घुसना है जनवरी में, ठीक है, पहला ही महीना है भैया, जनवरी की कौन सी तारीख है, 4 तारीख है। तो 2001 के बाद आपका 2002 शुरू हो गया है ना, तो first of Jan 2002 is the next date, जब आपका 2001 समाप्त हो जाएगा। देन आपको सेकेंड ऑफ जैन पे जाना है, ठीक है। Then third of Jan, अभी आपने शुरू ही किया है ईयर, पहला ही सवाल है देखो, तो इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं है, ठीक है, वरना आमतौर पे आपको ईयर के अंदर मंथ्स में भी जाना पड़ता है, क्योंकि हाँ जनवरी में भी पहला ही महीना है और फोर्थ ही तारीख है, ठीक है। फिर आ गई फोर्थ ऑफ जैन, ठीक है, 2002। अब जीरो ऑड डे का मतलब है कि हफ्ता अगले दिन से शुरू होगा, और यहाँ पे एक ऑड डे मतलब ये हो गया मंडे, इधर ट्यूसडे, ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया मंडे। तो फर्स्ट ऑफ जैन 2002 को ट्यूसडे, इधर वेडनेसडे, देन इधर थर्सडे एंड फाइनली फ्राइडे। तो हमारे हिसाब से, कैलकुलेशन के हिसाब से फोर्थ ऑफ जैन 202 को था फ्राइडे। अच्छा, एक बात का यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमने या हमारे जितने भी पुर-, पुराने इतिहासकार थे, गणितज्ञ थे, उन्होंने ये माना था कि आपका हफ्ता मंडे से शुरू होता है, मतलब एक पहले साल का पहला दिन, पहले महीने का जो भी हुआ होगा ठीक है। जैसे अभी 2001, 2013, अभी 2023 चल रहा है, है ना, तो जब पहला साल हुआ होगा तब वो दिन मंडे था, इसीलिए साइकिल ऐसे ही चलती है। क्लियर है ये? तो पहले वाले सवाल का जवाब क्या आ गया? फ्राइडे आ गया। ऐसे और डिटेल में अगर आपको समझना है कि पूरा इतिहास देखना है तो आपको पिछले सेशन को एक बार देखना पड़ेगा, उससे बेटर क्लैरिटी मिलेगी। चलिए अब नेक्स्ट देखिए, थर्टीन्थ ऑफ अगस्त 1975 तक जाना है मुझे। कहां तक? 1975 तक। अच्छा अब ये समझो, 1975 के सबसे पहले आसपास जो ईयर होगा जहां पे जीरो ऑड डे होगा वो हो जाएगा 1600 जीरो, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने सीखा है कि हर 400 सालों में आपके पास जीरो ऑड डेज बचते हैं, ठीक है। जैसा कि आपको मैंने बताया कि 400 से डिवाइड करके चेक करना है, अगर 400 से डिविजिबल है तो मतलब जीरो ऑड डेज। अब हर सेंचुरी में मतलब हर 100 सालों में 5 ऑड डेज होते हैं, ठीक है। तो सेंचुरी में 100 सालों में 5 ऑड डेज, 200 सालों में 3 ऑड डेज और 300 इयर्स में कितने हो जाते हैं? देखो पाँच दस पंद्रह, तो डिवाइड बाय सेवन कर दिया आपने तो एक ऑड डे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और सर 400 सालों में, 400 सालों में भैया देखो फिर आ जाता है जीरो, फिर साइकिल कीप्स ऑन रिपीटिंग, ठीक है। अब यहां समझो, तो यहां से मुझे उन 1945 तक पहुंचना है, तो मैंने सीधे सीधे 300 साल का लॉजिक लगाया और अब मुझे मिल गया एक ऑड डे, ठीक है। मेरी पूरी मेहनत जो चलेगी यहाँ पे वो यही कैलकुलेट करने के लिए चलेगी कि कितने ऑड डेज हो रहे हैं, उससे ज्यादा मुझे किसी चीज की चिंता नहीं है। चलो अब 1975 तक मुझे जाना है, ठीक है। तो मैं कंसिडर करूंगा 1974 को, क्योंकि 75 के अंदर तो मुझे घुसना है तो उसको नहीं गिन सकता मैं। तो अब मुझे ये देखना है कि 74 इयर्स जो मेरे पास आए हैं ये इस 1919 सेंचुरी के, इसमें कितने होंगे लीप ईयर और कितने होंगे नॉन लीप ईयर। क्यों? क्योंकि एक लीप ईयर में दो ऑड डेज मिलते हैं और नॉन लीप ईयर में एक ऑड डे मिलता है, ठीक है। चलिए, तो जब मैंने 74 को अब मैंने डिवाइड करना है 4 से, तो फोर वन ज़ा फोर, थर्टी फोर आया, फोर एट ज़ा थर्टी टू, ठीक है। 18 पूरे पूरे हो जाएंगे आपके लीप ईयर, ठीक है। तो 1900 में अंदर जब आप घुसोगे तो आपको मिलेंगे कितने, तो आपको मिलेंगे सर यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 18 लीप ईयर, और बाकी बचे हुए सारे क्या होंगे, बाकी बचे हुए सारे नॉन लीप ईयर होंगे, ठीक है। तो 18 लीप ईयर्स मतलब हर एक में दो ऑड डे, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एल वाई लीप ईयर, ठीक है। तो 18 टू ज़ा थर्टी सिक्स, करेक्ट। अब नॉन लीप ईयर कितने, तो सर नॉन लीप ईयर बचे हुए तो 74 में से 18 काट लो, कितना हो जाएगा सर, जब आपने 74 में से 18 काट दिया तो 7 की जगह आ जाएगा 6, यहाँ पे 14 में से 8 गया तो 6, 6 में से 1 गया तो 5, 56, सही है।
74 में से माइनस कर लो 20 तो हो जाएगा 64, 54, करेक्ट है, और प्लस 2 कर लो, हाँ तो 56 जो आपके नॉन लीप ईयर हैं या यूं कह लो ऑर्डिनरी ईयर हैं, उसमें एक ऑड डे, तो ये हो गया 56। अब 56 से 36 और ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा तो सर 6 और 6 12, 5 और 3 8, 1 9, 92, 92 डेज का सेटअप बन रहा है। 6 और 6 12 और 5 और 3 8 1 9। अब जब आप 92 को 7 से डिवाइड करोगे, 7 से क्यों? क्योंकि मुझे ऑड डेज चाहिए मिनिमम, जितना जितना हम उसको सिंप्लीफाई कर सके उतना हमारे लिए अच्छा है। तो यहाँ पे 7 1 ज़ा 7, ठीक है, और यहाँ पे हो गया 22, 7 3 ज़ा 21, एक बचा। तो मतलब कुल मिला के इस सारी कैलकुलेशन का नतीजा ये निकलेगा मेरे पास कि इन 74 इयर्स में केवल एक ऑड डे बन रहा है। कितना? एक ऑड डे, ठीक है, ये क्लियर हो गया? हाँ जी सर। तो चलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इरेजर लेंगे, इसको मैं पूरे को हटा दे रहा हूँ क्योंकि मैंने कैलकुलेशन कर लिया है। तो यहाँ लिखा मैंने 1974 तक कितने ऑड डेज? एक। अब 1974 के बाद 1975 शुरू हो जाएगा जो हमें चाहिए। We want 1975, right? अब 1975 अगर चाहिए तो आपको 1975 के अंदर जनवरी से घुसना पड़ेगा। जनवरी में तो भैया जनवरी में आप देखोगे 28 के बाद 29, 30, 31, 3 दिन। फेब, क्या 1975 लीप ईयर है? नहीं सर, तो 28 एग्जैक्ट होंगे तो 0। उसके बाद मार्च में कितने सर? मार्च में देखोगे आप लीप ईयर नहीं है, 31 का महीना है मार्च, मतलब ऐसे भी 31 का ही होता है, 3 दिन, ठीक है। जैन फरवरी के मार्च के बाद अप्रैल 2, उसके बाद फिर मई, मई में वापस 31, 3, जून, जून में 30 दिन होते हैं तो भैया कितने एक्स्ट्रा? 2। आपको कहाँ तक जाना है? आपको एक 13 अगस्त तक जाना है। जुलाई, तो जुलाई भी पूरा हो जाएगा, जुलाई में 31 का महीना तो 3, फिर बच्चा फिर शुरू होगा अगस्त, और अगस्त में आप थर्टींथ तक जाना चाह रहे हैं तो 13 तक। तो भाई मैंने 13 के 13 पूरे गिन लिए, ठीक है। या कुछ लोग ऐसा भी करेंगे कि भैया इसमें से 7 हटा दो, 6 गिन लो, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है। अगर हफ्ता पूरा हो गया तो आपके पूरे कैलकुलेशन से वो बाहर हो जाता है, ठीक है। तो इसको 13 की जगह जो लोग 6 लिखना चाहें वो 6 भी लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। चलो अब यहाँ पे ऐड करना स्टार्ट करो। देखो सिंपल फंडा है कि मुझे नहीं फर्क पड़ता कि 13 दिन हो या 6 दिन हो। सर क्यों? अगर हफ्ता पूरा हो गया बात बराबर है, अगर वो 13 होते भी तो ऐड करते करते जब हम उसको वीक्स में डिवाइड करते तो वो ऑटोमेटिकली साइड हो जाता, ठीक है। चलो ऐड करना स्टार्ट करो, 3 3 6, 6 और 2 8, आठ और दो दस, दस और छः हो जाएगा सोलह, सोलह और छः हो जाएगा बाईस। और मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ऑड डेज, तो मैं 22 नहीं लिखूंगा, मैं इन 22 डेज को फिर से 7 से डिवाइड करूंगा, सेवन थ्री ज़ा हो जाएगा 21, माइनस करके आंसर आया 1। तो मेरे लिए ऑड डे की संख्या हो गई केवल 1। तो अब यहां पे देखो 13 अगस्त, थर्टीन्थ ऑफ अगस्त कौन सा 1975 तक कितने ऑड डेज, तो सर मेरे लिए तो एक ही दिन हुआ। तो देखो यहाँ पे हफ्ता शुरू होगा तो पहला ऑड डे ये आया मंडे, इधर आया ट्यूसडे, और ये पूरा ईयर एंड होने पे एग्जैक्ट डेट तक पहुंचने तक वेडनेसडे। Is this clear? जी, तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा बुधवार, Wednesday would be your answer. Is this clear? हाँ जी सर, चलिए बहुत बढ़िया। तो इसका आया था अपना फ्राइडे, इन जनाब का आया वेडनेसडे। अब आ जाते हैं तीसरे वाले पे। कैलकुलेशन अभी भी बहुत सारी करनी है। अब देखो इसमें मैं थोड़ा सा आलस से दिखा रहा हूं, कैसे मैं, क्योंकि मुझे 1998 तक जाना है तो मैं क्या करूंगा, मैं जनवरी तक 1900 तक तो कर ही लूंगा। अब बचा क्या, अब बचा केवल 1998। अब 1998 तक आपको पहुंचना है तो कुल मिला के आपको 98 या 97 इयर्स की जर्नी करनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि आपको 98 तक पहुंचना है, है ना। अब देखो 98 तक पहुंचना है तो 97 इयर्स की जर्नी आपने पूरी करी, आपने डिवाइड किया 4 से, वो भी आपको देखो क्या करना है, 1998 में भी लास्ट तक जाना है तो बहुत सारी कैलकुलेशन करनी पड़ सकती है। 97 को जो आपने डिवाइड किया फोर टू ज़ा एट, उसके बाद हाँ ये भी कर सकते हो अगर आपके पास, अगर आपको उतना याद रहे या उतना आप कैलकुलेट कर पाए कि आप निकाल दो फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 की तारीख, फिर तीन कदम पीछे चले जाओ। हम वो भी करके देखेंगे, ठीक है, एक बार वो भी ट्राई करेंगे कि वैसा पॉसिबल है क्या हमारे लिए कि फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 की हमने निकाल ली और फिर पीछे चले आए तीन कदम, तो हमें 28 दिसंबर 1998 मिल गया। पहले हम नॉर्मल ट्रेडिशनल अप्रोच से करेंगे, फिर ये वाला भी ट्राई करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए फोर टू ज़ा एट, यहाँ पे बचा वन सेवनटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सत्रह में से एक गया तो 97 अगर आप देखोगे तो आपके 24 लीप ईयर हैं 1997 तक, 24 लीप ईयर, और बचे हुए जो हैं वो हो जाएंगे आपके कौन से, वो हो जाएंगे आपके नॉन लीप ईयर्स। तो 24 माइनस करोगे 97 में से, 7 में से 4 गया 3 और 9 में से 2 गया तो कितना 7, 73, राइट।
इजी। अब 24 फोर इंटू टू या 24 के 24 साल में हो जाएंगे आपके 48, इधर पे होगा इंटू वन तो केवल 73। इनको ऐड किया तो 8 और 3 11, एक कैरी, सात चार ग्यारह, एक बारह, एक सौ इक्कीस। लेकिन हमारे काम के क्या, हमारे काम के केवल ऑड डेज। तो अब 121 को फिर से डिवाइड किया आपने 7 से, ताकि आपके जो वीक्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, तो आपको कोई खास दिक्कत नहीं आएगी। सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे आपने किया पाँच, सात पाँच बारह, फिफ्टी वन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, कितना आया दो। ठीक है, तो पूरी कैलकुलेशन किसी काम की नहीं है, केवल लीप और नॉन लीप ईयर्स के मिला के कितने ऑड डेज हो रहे हैं सेट में वो इंपॉर्टेंट है। तो दो दिन आया यहाँ पे, कितना आया दो दिन, तो 1997 तक दो ऑड डेज। अब आ जाओ 28 दिसंबर तक, तो जनवरी से शुरू होगा, तो जनवरी में तीन, ninety, nineteen ninety eight divide by four करो, क्या ये लीप ईयर है? जहां तक मुझे ध्यान है I don't think so it is a leap year. Four one जा फोर, नहीं फोर फोर जा सिक्सटीन, थर्टी नाइन, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, ना नौ में से छः गया तो थर्टी एट, नहीं होगा, लीप ईयर नहीं है। चलो तो फिर अब यहाँ देखो, जनवरी में तीन, फरवरी में जीरो, मार्च में तीन, अप्रैल में दो, मई में तीन, जून में दो, जुलाई में तीन, अगस्त में तीन, सितंबर में दो, अक्टूबर में तीन, नवंबर में दो, दिसंबर में जीरो। जीरो क्यों? क्योंकि 98 में 28 दिसंबर हफ्ता पूरा हो रहा है, हमें वीक पूरा होना है, तो ये दिसंबर भी हमने कैलकुलेट कर लिया। अब इनको ऐड करो तो तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, पंद्रह और तीन अट्ठारह, अट्ठारह और दो बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस। क्लियर है ये? एक बार दोबारा देख लो, कहीं कुछ छूट तो नहीं गया ऐड करने के लिए। सर बिल्कुल नहीं था। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, और उसमें भी 28 तक जाना है अपन को। तो हम दोबारा एक बार कैलकुलेट यदि कर लें तो ये देखो तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह, दो बीस, दो बाईस, चौबीस, छब्बीस। चलिए 26 डिवाइड बाय सेवन आपके पास बच रहा है 21 के बाद कितना, 21 के बाद सर 22, 23, 24, 25, 26, 5। तो 98 तक मतलब 28 दिसंबर, 28 दिसंबर कौन सा भैया, 98 तक पहुंचने में हमारे पास आ रहे हैं पाँच।
कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, आराम से हो गया। एक बार दोबारा कैलकुलेशन देख लो सर। 97 तक हमारे आए थे, कितने लीप ईयर आए थे हमारे? 24 आए थे लीप ईयर, क्योंकि 96 एक लीप ईयर है और उसके अलावा बाकी सारे आए थे नॉन लीप ईयर। उन सबको जोड़ घटा के हमने जब किया, ये 120 डिवाइड बाय 7 करने पे 2 आया था रिमाइंडर पक्का, एक बार दोबारा करके देखो सर। सेवन दस सेवन, हाँ पाँच, ठीक है सर। और यहाँ पे 28 दिसंबर तक सर, जनवरी से लेकर दिसंबर तक जब हम गए तो हमारे पास पाँच का हिसाब आ रहा है, पाँच और दो सात, एक आठ दिन आ रहे हैं, तो डिवाइड बाय सेवन करेंगे तो वन आएगा कुल मिला के एट, उसमें से भी सात हटा दो क्योंकि हफ्ता पूरा हो जाएगा एक। तो क्या 28 दिसंबर 1998 को एक मतलब यानी मंडे हो रहा है क्या आपके हिसाब से? एक बार दोबारा चेक करके बताओ, यदि हाँ तो ठीक, यदि ना तो फिर हम दूसरे वाले मेथड से भी ट्राई करेंगे। चलिए ये हम स्क्रीन क्लियर करते and let's try the other method. चलिए दूसरे मेथड क्या बोला था आपने सर? आपने कहा था कि 1999 का जो पहला दिन है, you know जब वो शुरू हो रहा है वो निकाल दीजिए, तो फिर अपना काम, फिर अपन तीन स्टेप उल्टा जाके 28 दिसंबर पता लगा लेंगे। चलिए भैया हमारा काम है सब कुछ ट्राई करना, आपसे क्यों मैं झूठ बोलूं। तो मेरा पहला काम ये था कि जो प्रॉपर मेथड है उससे मैं आपको ट्राई करवाऊं। अब दूसरा मेरा नियम यह कहता है कि नहीं भैया आप एक काम कीजिए, अगर कोई शॉर्टकट है तो वो भी बताइए। तो चलिए इस शॉर्टकट में क्या होगा सर? इस शॉर्टकट में सबसे पहला काम हम ये करेंगे कि ये जो मंथ वाला कैलकुलेशन है ये गायब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम दिसंबर 1998 के अंदर नहीं घुसेंगे, हम 1997 वाले कैलकुलेशन को 1998 तक लेके जाएंगे, ठीक है। तो यहां समझना, 1997 तक दो थे आपके, क्या थे? ऑड डेज। उसी को अगर मैं 1998 कर दूं तो एक और ऑर्डिनरी ईयर जुड़ जाएगा और इसमें जुड़ जाएगा एक और ऑड डे, तो वो हो जाएगा 1998 तक कितना सर? 1998 तक अब दो था, अब तीन हो गया, कितना हो गया? तीन ऑड डेज, ठीक है। तो अब आप अगर देखोगे तो तीन और एक हो गया ये चार, करेक्ट है। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? सही लग रही है बिल्कुल। सर एक बार दोबारा समझाइए। देखिए मैं ये कह रहा हूं आपसे कि साल में आपने पकड़े 98 इयर्स, कितने पकड़े? 98 इयर्स। 98 पूरा गिन लिया मैंने क्योंकि वो लगभग समाप्ति पे आ रहा था। इसको मैंने 4 से डिवाइड किया, फोर टू ज़ा एट, नौ में से आठ गया कितना बचेगा सर? नौ में से आठ गया एक, अट्ठारह, ठीक है। और ये हो जाएगा कितना? तो सर ये हो जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन डिवाइड करने पे टू। अब मुझे रिमाइंडर से मतलब नहीं है, मुझे ये पता है कि 1900 के अंदर 98 इयर्स में 24 अपने हैं कौन से भैया, लीप ईयर, जिसमें 29 तारीख आती है। फरवरी के महीने में 14 तारीख के अलावा और भी तारीखें होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अभी वो पूरा हफ्ता कोई पूछ लेगा सबको याद होगा, लेकिन बहुत लोग यही भूल जाते हैं कि कब लीप ईयर होता है कब नहीं होता है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, जोक्स अपार्ट। चलिए माइनस क्या इसमें से आठ में से चार गया चार और नौ में से दो गया सात, सेवेंटी फोर, ठीक है ना। ये हो गए ऑर्डिनरी ईयर। अब यहाँ देखो इनका इंटू टू कर दिया हमने तो 48 दिन हो गए आपके लीप ईयर वाले, ये क्लियर हो गया, ठीक है। और इंटू वन किया आपने क्योंकि नॉन लीप ईयर में एक ही ऑड डे होता है, तो फोर वन दा फोर एंड यहाँ पे आ जाएगा सेवेंटी फोर। ऐड किया आपने, आठ चार हो जाएगा कितना बारह, ठीक है, सात चार ग्यारह, एक बारह, एक सौ बाईस दिन आ रहे हैं कुल मिला के। अब इन 122 दिन का हम क्या करेंगे सर, इनको हम सेवन से डिवाइड करके ऑड डेज की संख्या पता लगाएंगे, वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी और सब मोह माया है, ठीक है। चलिए आपने सेवन से डिवाइड किया, सेवन वन जा सेवन, बारह और सात कितना हो गया सर, सात और बारह माइनस करना है बेसिकली आपको, तो पाँच, फिफ्टी टू, राइट। हम्म, और इधर पे आपने सेवन सेवन जा किया तो फोर्टी नाइन। अब यहाँ पे हो जाएगा नौ में से बारह गया तो तीन। अब देखो कहीं पे रिमाइंडर इंपॉर्टेंट, कहीं पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। यहाँ पे क्वेश्चन का इतना रोल नहीं है, यहाँ पे इंपॉर्टेंस है रिमाइंडर का, तो थ्री ऑड डेज। तो 1998 तक three odd days. Is this clear? Ji sir. तो फर्स्ट ऑफ जनवरी अगर कोई मुझसे पूछेगा, किसका फर्स्ट ऑफ जनवरी अगर मुझसे कोई पूछेगा, या यूं कह लो कि यहाँ पे हो गए तीन और एक चार दिन हो गए ना अपने, तो Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया आपका, क्या पहली जनवरी 1999 को मैं बोल सकता हूं फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 को क्या हम बोल सकते हैं कि उस दिन होगा फ्राइडे, ऐसा बोल सकते हैं क्या? क्या आप मेरी इस बात से वाकिफ रखते हैं? ठीक है। अब यदि ऐसा हुआ है तो, यदि ऐसा हुआ है तो सर फ्राइडे को अगर फर्स्ट है, पहले एक बार चेक करो क्या ये फैक्ट सही आ रहा है। अगर ये फैक्ट सही आ रहा है तो ही हम आगे बढ़ सकते हैं, वरना हमारी इंफॉर्मेशन किसी काम की नहीं है, ठीक है। चलो बताओ मुझे चेक करके, क्या आपके हिसाब से, मतलब चेक कैसे करोगे, नॉर्मल कैलेंडर में चेक करो कि क्या फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 को आपके लिए फ्राइडे आ रहा है या फिर नहीं।
अब देखो अगर आपने गूगल करके चेक किया होगा तो आपको ये जवाब सही मिलेगा कि हाँ सर फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 को फ्राइडे था। आपने जाना है उल्टा, तो आप यहाँ पे जाओगे फ्राइडे को अगर फर्स्ट ऑफ जनवरी है तो देखो 31 तारीख को थर्सडे था, 30 को था वेंसडे, 29 को था ट्यूसडे, मंडे 28 तारीख यहाँ पे आपको मिल गई। ठीक है, आपको ये अगर लग रहा है कि इसमें कम दिमाग लगना है क्योंकि आपको मंथ वाइज कैलकुलेशन नहीं करनी है, आप इजीली जल्दी पीछे से जा सकते हैं यहाँ पे, तो जो ये वाला रास्ता है अगर आप वो अडॉप्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन ये केवल लिमिटेड केसेस में एप्लीकेबल है जब आप अगले साल के नए साल के बहुत करीब हों। ठीक है, जैसे यहाँ 3-4 दिन का गैप था, ठीक है, इस तरीके के केस में आप आसानी से कर सकते हैं, अन्यथा गलती हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलो स्क्रीन क्लियर। मंडे हमारा दोनों तरीके से आया, पहला वाला तरीका आपको आना ही चाहिए, दूसरा वाला तरीका शॉर्ट ऑफ शॉर्ट ट्रिक है तो आप आसानी से कर सकते हैं। चलिए सेम सवाल लगभग वैसा ही, लेकिन ये देखो कहाँ की बात कर रहा है, ये आने वाले टाइम की बात कर रहा है। ठीक है, तो इसको क्या हम उसी तरीके से चलाएंगे? जी हाँ बिल्कुल उसी तरीके से चलाएंगे जैसे हम करते आ रहे थे, कुछ अलग करने की बात नहीं है। ये नहीं सोचना है कि आज की तारीख क्या है उसके हिसाब से काउंट करेंगे, नहीं, उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। बेहतर क्या है, बेहतर है कि आप इसको जैसे नॉर्मली करते आए थे वैसे ही कीजिए, कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है। चलिए अब यहाँ देखिए 2025 में आपको कहाँ तक जाना है, 22 नवंबर तक। तो पहले तो हम 2025 से पहले 2000 में शुरू करेंगे। 2400 से डिविजिबल होने वाला नंबर है तो इसमें 0 ऑड डेज, 400 से ना 4 से ना 100 से, दोनों से डिवाइड होना चाहिए 400 पूरे से। ठीक है, अब इसके बाद आप जाएंगे 2024 तक, क्योंकि आपको 25 के अंदर तो घुसना ही है। अब 2024 तक जब आप जाएंगे तो आप देखेंगे इन 24 सालों में आपको कितने लीप ईयर मिले। तो जब आप इसको 4 से डिवाइड करेंगे तो 4 6 24 एग्जैक्टली डिविजिबल है, मतलब 6 हैं आपके लीप ईयर और बचे हुए 18 हैं आपके नॉन लीप ईयर। आप चाहें तो काउंट भी कर सकते हैं, 2004, 8, 12, 16, 20, 24 और फिर 6 हो तो गए, 26 तो 28 तो आना ही नहीं है, 24 पे ही खत्म होना है। चलिए तो 6 इंटू दो हो गया 12, ये 18 इंटू एक हो गया 18, जोड़ के हो गए 30, 7 से डिवाइड किया, रिमाइंडर मेरा आया 2 क्योंकि 7 4 28, तो कुल मिला के 2024 तक कितने, दो ऑड डेज। कितने ऑड डेज भैया गुरुजी, दो। चलिए आपकी बात मान ली। अब इसके बाद देखो 2025 तक जाना है आपको 22 नवंबर तक, तो 2025 तक जाना है तो फिर अब 2025 के अंदर घुसना पड़ेगा। तो जनवरी के 3, फरवरी के 0, मार्च के 3, उसके बाद अप्रैल के 2, उसके बाद फिर मई के 3, जुलाई के जून के 2, जुलाई के 3 और अगस्त के 3, सितंबर के 2, ठीक है, अक्टूबर का 3 और नवंबर के तो अंदर घुसना है 22 नवंबर।
21 पे हफ्ता पूरा, 21 पे वीक पूरा, 22 मतलब एक दिन। अब ऐड कर दो तो देखो तीन तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह, दो बीस, दो बाईस, दो चौबीस, twenty four, twenty four plus one twenty five, सारे काउंट हो गए बिल्कुल सर। तो 2025 में 25 डेज, लेकिन हमारे लिए 25 इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नंबर ऑफ ऑड डेज। तो 25 था, अपन ने यहाँ पे ऐड करके देखा, डिवाइड बाय 7 किया, सात या इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, चार दिन, चार उ दो हो गया छः, छः अगर आपको दिन यहाँ पे है तो जब आप काउंट करोगे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, छठवां दिन कौन सा होगा, सैटरडे। ये नहीं कि भैया मंडे से की जगह हम शुरू करें संडे से, ना, ऐसा करना घोर पाप होगा, उसमें फिर कोई आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा। तो ये दिन होगा आपका सैटरडे। Is this clear? Ji sir. चलिए अब कह रहा है 21 दिसंबर 2080, फिर से 2000 तक का मामला आपके पास क्लियर है। क्यों भैया? क्योंकि सर 2000 का मतलब है एक भी ऑड डे नहीं होगा। अब उसमें भी आपको 80 में घुसना है, 2080 में, 2080 में कौन सा दिन है, 21 सितंबर, तो 80 भी पूरा नहीं होगा, पहले 2079 तक जाना पड़ेगा। अब 2079 तक जाने में कितने लीप ईयर कितने नॉन लीप ईयर, पहले उसकी कहानी देखनी पड़ेगी। If I am not wrong 19 आएंगे आपके लीप ईयर, तो फोर वन जा फोर, सात में से चार गया तीन, थर्टी नाइन, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, जवाब आया तीन, लेकिन रिमाइंडर का काम नहीं, यहाँ पे क्वेश्चन का काम है। 19 साल आपके लीप ईयर, 19 इंटू दो हो गए अड़तीस, थर्टी एट लीप ईयर के दिन, और बचे हुए कि अब 1979 में से माइनस होगा तो 9 में से 9 गया, 7 में से गया, कितना बचेगा 6, तो 60 हो जाएंगे आपके ऑर्डिनरी ईयर के डेज। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं इसमें? बिल्कुल नहीं सर, एक बार दोबारा बता दीजिए। कुल मिला के मेरे को क्योंकि 2080 तक जाना है तो 2079 तक चेक करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं 2079 तक चेक करूंगा जब, तो मुझे क्या समझ में आएगा, तो मुझे ये समझ में आएगा गुरुजी कि भैया 79 में आपके 19 हैं लीप ईयर और बचे हुए 60 हैं नॉन लीप ईयर, ठीक है। तो इसके हिसाब से अब ऑड डेज निकाले तो ये आया 98, 98 को आपने करना है 7 से डिवाइड, तो सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे आया 28, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये आ गया 0, ठीक है। तो यहाँ पे आपने लिख लिया कि भैया 2079 तक 0 ऑड डे। देखो कितनी अच्छी बात हो गई कि यहाँ तक 0 ऑड डे से अब कब हमें क्या करना है, अब हमें केवल सितंबर तक पहुंचना है, वो भी 21 तारीख तक 2080 में। अब 2080 के अंदर जनवरी में तीन, जनवरी क्योंकि 2080 लीप ईयर एक बार चेक करो, फोर से डिवाइड हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है सर, मतलब लीप ईयर है तो एक दिन आएगा, ठीक है। फिर मार्च में तीन, अप्रैल में दो, मई में तीन, जून में दो, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर पूरा नहीं 21 दिन चाहिए। 21 डिवाइड बाय 7 रिमाइंडर है जीरो, तो यहाँ आ गया जीरो। सितंबर का 21 भी मैंने काउंट कर लिया, 21 सितंबर 2080। अब यहाँ पे काउंट करो देखो तो सर तीन छः नौ बारह पंद्रह, पंद्रह तो दो और एक ही आ गया तीन, ठीक है। देखो सारे काउंट करने भैया, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए। तो सर तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह पंद्रह दो सत्रह दो उन्नीस एक बीस आ रहा है क्या? एक बार आप भी देखो, तीन छः नौ बारह पंद्रह, पंद्रह और पाँच हो गया बीस, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो बीस मतलब हुआ अपना कितना सर, बीस मतलब हो गया जी हाँ बिल्कुल छः ऑड डे। तो छः ऑड डे अब गिनो जरा सर, छः मतलब Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday, छः ऑड डे कैसे है सर, सात दूनी होता है चौदह, उसके बाद हम गिनेंगे छः दिन तो हो जाएगा बीस, तो मतलब हमारे लिए छः ऑड डे, तो ये हो जाएगा सैटरडे। Is this clear? Ji sir. चलिए तो यहाँ पे हमारे दोनों ही दिन शनिवार थे, लेकिन हमें पता नहीं था क्योंकि अपन कुछ ऐसे प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, वो तो कैलकुलेशन के हिसाब से पूरा मामला बनता है। चलिए अब आ जाता है एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 18 अक्टूबर 2100। इसमें भी क्या कर सकते हो सर, वैसे है तो ये 21, लेकिन हम पूरा 2000 से ही शुरू करना पड़ेगा मैं, हालांकि ये नेक्स्ट सेंचुरी के एकदम मुहाने पे, एकदम दरवाजे पे खड़ा है, ठीक है। कैसे? क्योंकि भैया 2100 के पार हो जाएगा अगर हम इसको कैलकुलेशन में शामिल कर लेंगे तो, हमें 2100 के अंदर जाना है, तो पहले 2099 तक पहुंचेंगे फिर 2100 में प्रवेश करेंगे, ठीक है। चलिए 2000 तक तो क्लियर है मामला, कुछ भी नहीं आएगा बैगेज। अब आ जाते हैं 2099 पे। अब अगर मैं इनकी बात करूं तो इसके अंदर आपको मिलेंगे 24 लीप ईयर, 25वां ये रहा लेकिन वो काउंट नहीं होगा, ठीक है। और <clears throat> उसी के साथ साथ आपको मिलेंगे, अगर आप निन्यानवे को डिवाइड करोगे 4 से तो आपको मिलेंगे 24 लीप ईयर और बाकी बचे हुए 75 नॉन लीप ईयर, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए, आपने देखा यहाँ पे 24 इंटू दो मतलब 48 हो गए आपके ये लीप ईयर वाले ऑड डेज, इंटू वन मतलब 75 हो गए आपके नॉन लीप ईयर वाले ऑड डेज, ठीक है। इनको आपने ऐड किया तो 8 और 5 आया 13, एक कैरी सात चार ग्यारह, एक बारह, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस डिवाइड बाय सेवन किया, सेवन वन जा सेवन और यहाँ पे हो जाएगा कितना बाद में सेवन वन जा सेवन, आपके पास बच गया सात पाँच फिफ्टी थ्री, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, मतलब चार दिन एक्स्ट्रा। कितने? चार दिन। How many days? Four days. एक बार दोबारा चेक करो, सर एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं। तो सेवन वन ज़ा सेवन, सात पाँच बारह, फिफ्टी थ्री, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में से फिफ्टी थ्री गया तो फिफ्टी थ्री में से फोर्टी नाइन गया तो चार दिन, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं इस ईयर के अंदर, मतलब जनवरी से शुरू करेंगे। देखो जनवरी के तीन, अब बड़ा सवाल है कि क्योंकि इक्कीस सौ है, डिविजिबल बाय फोर है, तो क्या ये लीप ईयर होगा? तो देखो जब सेंचुरी वाला ईयर आता है ना, तब आपको फिर चेक करना पड़ता है फोर और हंड्रेड, मतलब फोर हंड्रेड पूरे से डिविजिबल होना चाहिए, केवल फोर से नहीं। तो इक्कीस सौ यूं तो दिखने में तो लीप ईयर है, पर एक्चुअली एक ऑर्डिनरी ईयर है। तो क्या ध्यान रखना है, जब भी आपके पास कोई सेंचुरी वाला ईयर आता है, अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार, इक्कीस सौ, बाईस सौ, कोई सा भी आता है, तो आप ये चेक करते हैं कि क्या वो ईयर फोर हंड्रेड से डिविजिबल है। यदि हाँ तो वो लीप ईयर होगा, यदि ना तो वो लीप ईयर नहीं होगा। तो इसमें आपके जनवरी में तो तीन दिन आएंगे आपके ऑड में, फेब्रुवरी में एक भी दिन नहीं आएगा, हालांकि दिखने में वो लीप ईयर लग रहा है। और मैक्सिमम लोग गलती यही करेंगे, इक्कीस सौ देखा फोर से डिविजिबल है, सोचा लीप ईयर है, लिख देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। इक्कीस सौ is not a leap year, it is clearly year which is having a ordinary setup, that is 365 days, यानी अर्थात फरवरी में 28 डेज, ठीक है। तो जब भी आप सेंचुरी ईयर्स की बात करेंगे, सेंचुरी ईयर्स को डिवाइड बाय 400 करके चेक करते हैं कि वो लीप ईयर है या फिर नहीं है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। मार्च के तीन, अप्रैल के दो, मई के तीन, जून के दो, जुलाई अगस्त के तीन, तीन, सितंबर का दो, अक्टूबर के 18 चाहिए आपको। 18 को आपने किससे डिवाइड किया, 18 को आपने डिवाइड किया यहाँ पे सेवन से, रिमाइंडर आया फोर, तो आपने वहां पे लिख दिया फोर अक्टूबर के। अब ऐड कर लो, तीन छः नौ छः बारह छः पंद्रह, पंद्रह और छः हो गए अट्ठारह, कितने हो गए एक दो तीन चार पाँच, ये तो पाँच ही तीन है, मतलब पंद्रह, पंद्रह और छः हो गए इक्कीस, इक्कीस और चार हो गए पच्चीस, पच्चीस divide by seven that is four. तो कुल मिला के जो ये पूरा ईयर है इसमें जिस तारीख तक हमको जाना है that is 18 अक्टूबर two zero two one zero zero में इस तारीख तक केवल चार और डेज होंगे। वैसे तो 25 होगा टोटल, डिवाइड बाय सेवन किया तो आपको ऐसा लगेगा कि तीन हफ्ते पूरे हो रहे हैं, तो उसको काउंट नहीं करना है, बचा हुआ फोर। तो इस तारीख तक ऑड डेज हो गए आठ, सेवन से ज्यादा है, एक सेवन आपने हटा दिया, बचा वन। तो कुल मिला के इस तारीख तक एक और डे बचेगा, तो आपका आंसर आएगा मंडे।
क्लियर है? हम में से बहुत लोग यही गलती करेंगे। क्या गलती करेंगे कि हम इसमें 2100 वाला जो ईयर है उसको लीप ईयर मान के यहाँ पे ले आएंगे पांच और डेज और फिर आंसर में लिख देंगे ट्यूसडे, जो कि सबसे बड़ी गलती हो जाएगी। 2100 looks leap year but is a ordinary year, क्योंकि सेंचुरी वाले ईयर में जिसमें पीछे दो जीरो आ जाते हैं उन सबको आप 400 से डिवाइड करके देखते हैं कि वो डिविजिबल है या फिर नहीं है। ठीक है, चलो ये हो गया। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री पे, which is a direct question. If today is Tuesday, यदि आज की तारीख ट्यूसडे है, what will be the day on 7706 day. आज कौन सा दिन है हमें फर्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ ये बोला है कि सात हजार सात सौ सिक्स्थ डे पर कौन सा डे होगा। तो पहले हम इसमें क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड करके ये पता लगाएंगे कि और डेज कितने बन रहे हैं, उसके हिसाब से काउंट होगा। ठीक है, तो सेवन वन ज़ा सेवन, आपने यहाँ पे माइनस किया तो ज़ीरो, आंसर आया सेवन। फिर से सेवन वन ज़ा सेवन, आंसर आया ज़ीरो। फिर आपने ये ज़ीरो उतारा, पर क्योंकि ज़ीरो से डिवाइड नहीं हो रहा है तो आपने ऊपर लगाया ज़ीरो। ठीक है, फिर आपने सिक्स को उतारा, अब जब सिक्स को उतारा तो ये भी डिवाइड नहीं हो रहा, सेवन से छोटा है, तो कुल मिला के छः दिन आपके ऑड डेज हो गए। अब यहाँ पे देखो ऑड डेज आया सिक्स, शुरू कहाँ से कर रहे हो, शुरू कर रहे हो ट्यूसडे से। ठीक है, तो जो छह दिन काउंट करोगे वो ट्यूसडे से ही करोगे, ना कि मंडे से। इस बात का ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि आपको इस डे के रेफरेंस में पूछ रहा है भैया। जब कोई डे नहीं हो रेफरेंस में तो मंडे से शुरू होता है, पर अगर कोई पर्टिकुलर डे दिया गया है रेफरेंस के लिए तो आपको वही यूज करना है। तो यहाँ पे भी वैसा ही कुछ होगा, ट्यूसडे से आप छह दिन गिनोगे तो देखो Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, ठीक है, छह दिन, सातवां दिन वापस ट्यूसडे। तो आपने गिनना शुरू किया तो भैया कितना हुआ ट्यूसडे से, तो सर ट्यूसडे से आप अगर गिनोगे तो फिर छह दिन में आपका आंसर आएगा मंडे। कौन सा आएगा दिन? मंडे। सातवां दिन हफ्ता पूरा होने पे वापस ट्यूसडे हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आपका आंसर आया मंडे। तो seven seven zero six day कौन सा होगा? वो होगा सर मंडे। तो यहाँ पे आपने लिख दिया आंसर के रूप में मंडे। Is this clear? हाँ जी सर, कहीं कोई आपत्ति? बिल्कुल नहीं सर, आसानी से हो गया। मुझसे डेट नहीं पूछ रहा है, डे पूछ रहा है। डेट मैं क्यों ही बताऊंगा, मैं खाली डे बताऊंगा कि मंडे पड़ेगा। क्लियर है ये? चलिए सवाल हो गया समाप्त, अपन मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे भैया, क्योंकि समय कम है, सवाल ज्यादा है, आपको पता ही है ये बात। चलो 22 अप्रैल 1970 की बात हो रही है और गुरुवार है, सॉरी बुधवार है। कब? 22 अप्रैल 1970 को। अब क्योंकि स्पेसिफिक डे दे दिया है तो आपको यहाँ पे उसके हिसाब से पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, थोड़ा सा समय लगेगा पर इजीली हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, what will be the day on 31 May 1999।
कहाँ से कहाँ जाना है आपको? 22 अप्रैल 1970 से 31 मई 1999 तक जाना है। इस बीच में आपको सारे दिन कवर करने, सब कुछ चेक करना है, एकदम आराम आराम से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, आप बस केयरफुली करेंगे तो आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए 22 अप्रैल कितना बोल रहे हैं भैया, 1970, 22 अप्रैल 1970 की बात हो रही है, ठीक है। दिन है आपका वेंसडे। चलिए, और पहुंचना कहां तक है? पहुंचना है 31 मई 1999 तक, तो 31 मई 1999 को जब आपको कौन सा दिन होगा ये बताना है। अब अगर आप गूगल करेंगे तो आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो ऐसा नहीं है कि ये रैंडमली बोल दिया कि 22 अप्रैल 1970 को वेडनेसडे था। एक्चुअली फैक्चुअली 22 अप्रैल 1970 को वेडनेसडे था, ये एक फैक्ट होगा, ठीक है। तो वो जो दिन होगा वो भी करेक्ट आएगा, पर आपको अभी सफर तय करना है 1970 से 1999 तक का, ठीक है। अब यहां से देखो, अगर मैं इसके बाद मूव करूं नेक्स्ट ईयर पे, 22 अप्रैल किस पे, 1971 पे। फॉर एग्जांपल अगर कोई मुझे बोल दे कौन सा दिन होगा, सर 70 से आप 71 पे मूव किए, पूरे 365 दिन, अगर 71 लीप ईयर नहीं है तो, अगर 71 लीप ईयर होता तो 366 डेज मूव करते, तो आपने एक दिन एक्स्ट्रा मूव किया तो यहां से हो जाएगा थर्सडे। अब सर ये अगर थोड़ा सा दूर का मामला होता तो समझ में भी आता है कि भैया ठीक है, आपने यहाँ पे एक एक दिन करके ऐसे लिखते गए और आपका काम हो गया, पर ये तो लंबा रास्ता है, तो इसको कैसे तय करोगे? तो इसमें ये करोगे आप कि अब आप ईयर वाइज आगे मूव करोगे। सर मतलब, मतलब मेरे भाई ऐसा देखो, यहाँ पे ध्यान से समझो, मैंने 71 देखा एक दिन, ठीक है, 72 डिवाइड बाय 4 हो रहा है सर, 72 लीप ईयर होगा तो आपने यहाँ पे लिख लिया दो दिन। ऐसे ही 73 में एक दिन, 74 में कितना, 74 में आप कहेंगे एक दिन, क्योंकि 74 लीप ईयर नहीं है। 75 एक दिन, 76 दो दिन, ठीक है। आप ये भी कर सकते हैं कि 1970 से लेकर 1999 तक गिवन द डेट 31 मई, मतलब इसके बाद की तारीख है, तो 1999 पूरा अपन काउंट कर लेंगे फुल। जितने लीप ईयर है उनको काउंट करके इंटू टू करना है, जितने नॉन लीप ईयर है उनको काउंट करके इंटू वन करना। जैसे यहाँ पे देखो कौन कौन से लीप ईयर है, 72, 76, 80, 84, 88, उसके बाद 92, 92 के बाद 96, कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात लीप ईयर। एक बार दोबारा देख लो, 72, 76, 80, 84, 88, 92, 96, नेक्स्ट होगा 2000, लेकिन वो आपका काउंट ही नहीं हो रहा है, तो पाँच और दो सात होंगे आपके लीप ईयर इस पूरी जर्नी में, ठीक है। तो 1970 से लेकर 1999 तक की पूरी जर्नी में, ठीक है, कितने लीप ईयर होंगे। अब मैं कहां तक जाने के प्रयास कर रहा हूं, मेरा प्रयास है कि एग्जैक्टली इसी तारीख पे पहुंच जाऊं, 22 अप्रैल 1999 तक मैं पहुंच जाऊं, फिर मेरा काम हो जाए। तो इस जर्नी में मेरे पास आए सेवन लीप ईयर, तो सेवन इंटू टू मतलब फोर्टीन हो गए बचे हुए। अब देखो 29 में से 70 कितना 29 होगा ना, क्योंकि भैया 70 और 19 में गैप कितना, सात और दो नौ, तो 29, 29 में से 7 आपने हटा दिए, बचे कितने सर 29 में सात में से नौ ये हटाया दो, तो 22 इंटू एक मतलब 22 ऑड डेज। ये बचे हुए 22 ईयर्स हैं जो कि नॉन लीप ईयर है, जैसे 71, 72, 73, फिर नहीं 71, फिर 73, 74, 75, ऐसे करते करते 22 साल ऐसे होंगे जो कि नॉन लीप ईयर होंगे, उनका ऑड डेज आपने जोड़ा। यहाँ पे हो गए देखो चार और दो छः, दो और एक तीन, छत्तीस। हमारे काम का छत्तीस नहीं, हमारे काम का है odd day. छत्तीस डिवाइड बाय सेवन, रिमाइंडर आया एक, तो मतलब इस पूरी जर्नी में, इस पूरी जर्नी में कैलकुलेशन के हिसाब से एक ऑड डे, ठीक है। तो वेनेसडे के बाद एक दिन और जोड़ लो तो आपको मिलेगा 1999 में थर्सडे। किस तारीख को सर? तारीख हो जाएगी यहाँ पे 22 अप्रैल। अब देखो 22 अप्रैल से 31 मई तक जाना है। पहले आप गिनो अप्रैल में कितने दिन बचे सर, 22 से लेकर आप जाएंगे 30 का महीना होता है अप्रैल का, है ना, तो मतलब 8 दिन, 22 30 माइनस किया, 30 में से 22 माइनस किया, 8 दिन वो हो गए, और 31 ये 31 क्योंकि आपको लास्ट डे तक जाना है तो 31 पूरा 8 बैलेंस है अप्रैल के, क्योंकि 22 तारीख तक अब आप पहुंच चुके हो, 8 और 1 9, 39 हो गए यहाँ पे, कितना हो गया 39, 39 डिवाइड बाय 7 किया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, पांच दिन, कितना पांच दिन। अच्छा एक चेक करो क्या 1999 नहीं और लीप ईयर नहीं है, नॉन लीप ईयर है, ठीक है ना। चलो 7 से आपने इसको डिवाइड किया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, बचा आपके पास 4, ठीक है। अब आपको 4 दिन यहाँ पे आगे जोड़ना है, तो थर्सडे के बाद प्लस फोर करोगे, तो थर्सडे के बाद प्लस फोर करोगे तो फ्राइडे, सैटरडे, संडे, मंडे, चौथा प्लस फोर करने पे यहाँ पे आपके पास आया मंडे, प्लस फोर करने पे क्या आया मंडे।
ठीक है, थर्सडे के बाद आपने जोड़ा फ्राइडे, सैटरडे, संडे, मंडे, तो आपने प्लस फोर किया, आंसर आया आपका मंडे। क्लियर है ये? बिल्कुल सर। आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं कि चार और एक पांच जोड़ दें तो वेनेसडे से पांच गिनोगे, वेनेसडे से पांच गिनोगे तो भी आंसर मंडे आएगा। यहाँ पे आप पहले सेम तारीख पे पहुंच गए अगले उस साल की जिस साल का आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, फिर आप आगे बढ़े, बात बराबर है। देखो इसको कितने फ्रैगमेंट्स में ब्रेक करके सॉल्व करना है वो आप पे डिपेंड करता है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो। मेरे लिए ये कंफर्टेबल था कि पहले सेम उस पर पहुंच जाओ डेट पे, different year but same date. तो यहाँ पे हमारा कॉमन क्या हो गया, देखो पहले डेट अलग थी, ईयर अलग था, ठीक है। तो पहले मैं पहुंचा same date but different year, जो ईयर हमें चाहिए वो, फिर उस ईयर से उसी ईयर में आगे बढ़ना था, तो वो हमारे लिए इतना मुश्किल नहीं हुआ। आंसर आया आराम से मंडे, सही है हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे समाप्त। आप चाहें तो एक बार शायद चेक कर लीजिए गूगल से कि आंसर क्या सेम आ रहा है। चलिए अब ये कह रहे हैं 10 जून 1948 को थर्सडे है, 10 जून 1948 को क्या है गुरुजी? सर थर्सडे है। चलिए आपकी बात मानी हमने, थर्सडे है तो तो सर बताइए आपकी गणना के हिसाब से कौन तारीख बोल रहे हैं जनाब? सर बोल रहे हैं 16 तारीख नवंबर की 1969। ठीक है, चलिए तो पहले हम क्या लाएंगे, सिमिलैरिटी लाएंगे। कैसे? हम जाएंगे 10 जून same date but our required year that is 1969 तक, यहां से यहां तक की दूरी तय करेंगे, जिसमें शामिल होंगे leap year and non leap year. तो गिनना चालू करेंगे। 48, 48 स्वयं लीप ईयर है, क्लियर? तो आपने पहले उसको गिनना है, उसका ध्यान रखना है। अच्छा, लेकिन उसकी डेट निकल चुकी है, मतलब वो शामिल हो चुका है, अब आपको आगे से गिनना है, ठीक है। मतलब 1948 में 10 जून हो चुकी है, मतलब उसका लीप ईयर वाला फंडा समाप्त हो चुका है भैया, उसका 29 तारीख हो चुकी है, तो वहां पे दिन काउंट हो गया होगा, तो हमें उसकी चिंता नहीं करना, अब हमें 49 से गिनना है। तो देखो 49 is not a leap year, 50 is not a leap year, 51 is not a leap year, 52 is a leap year, है ना। 4 से डिवाइड किया तो 52 से स्टार्ट होगा, 52, 56 प्लस 2 प्लस 4 किया, 56 प्लस 4 60, 64, 68 और 69 तक जाना है। तो 5 लीप ईयर हो गए आपके, 5 लीप ईयर गुणा किया 2 से, मतलब ये हो गया 10 आपके ऑड डेज। चलिए 48 से लेकर 69 तक के सफर में कितने ईयर्स होंगे? सर माइनस किया हमने नौ, आठ, नौ में से 8 गया तो 1 और 6 में से 4 गया तो 2, मतलब 21। 21 में से 5 आपने हटा दिए, बचे कितने सर? 16, 16 और 5 21 हो जाएगा। गिन लो एक बार चाहिए तो 49, 50, 51 ऐसे करते करते गिनते जाओगे तो आपके पास उन 16 लीप ईयर का सेट बन रहा है, ठीक है। चलिए सो नॉन लीप ईयर का माफ कीजिएगा, 16 इंटू वन किया तो 16, ये था लीप ईयर के लिए, ये था ऑर्डिनरी ईयर के लिए।
सोलह और दस हो गया कितना, छब्बीस। अब छब्बीस में से आपने सेवन से जब डिवाइड किया रिमाइंडर कितना आएगा, तो सर ये होगा ट्वेंटी सिक्स, आपने डिवाइड करना है सेवन से, ठीक है, तो ये हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, आपने माइनस किया, छः में से गया पाँच, तो आपके ऑड डेज कुल मिला के इस पूरी कैलकुलेशन में आए पाँच। अब थर्सडे से गिनो पांच ऑड डेज कितने हो जाएंगे, तो sir Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, कहाँ जा रहे हो, पांच दिन गिनने, तो थर्सडे के बाद Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. तो आपके पास 10 जून 1969 को आया ट्यूसडे। आपको कहाँ तक जाना है, आपको सर यहाँ से जाना है 10 जून से 16 नवंबर तक। तो अब भैया उसके भी ऑड डेज गिनने पड़ेंगे, राइट। तो अब ईयर सेम हो गया, तो हमारे लिए अब काम आधा हो गया, आधा बाकी है। चलिए अब ये देखिए 1969 तक, 10 जून से लेकर 16 नवंबर तक 1969 तक आपको क्या गिनने हैं, ऑड डेज गिनने हैं। अब ये कैसे गिनोगे सर, जून का महीना कौन सा होता है पहले वो देखो, तो वही बचपन की तकनीक भैया, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, 30 का महीना। आप 10 तक पहुंच चुके हो, बचे होंगे आपके 20 दिन जून के। जून के 20 दिन में से जब आप डिवाइड करोगे 7 से, 7 दूनी 14, 6 दिन आपके आ गए यहाँ पे ऑड, जून के 6 दिन, फिर जुलाई में 3, अगस्त में 3, सितंबर में 2, अक्टूबर में 3, नवंबर में आपने जाना है 16 तक। 16 को जब आप 7 से डिवाइड करोगे रिमाइंडर आएगा 2, तो आपने लिखा केवल नवंबर के 2, ये नवंबर के 2 और ये जून के 6। सर आपको कैसे पता, 10 जून तक काउंट हो गया था, डिवाइड बचे हुए 30 दिन को आपने 7 से डिवाइड किया, रिमाइंडर आया 6, इसलिए। अब चलिए यहां पे देखिए 3 3 6 3 9, ठीक है, 6 और 4 10, और ये 6 और 2 8 और 2 10, 10 और 9 हो जाएगा 19। तो यहां से आप गिनेंगे 19, 19 को जब आप 7 से डिवाइड करोगे जवाब आएगा फिर से 5, है ना। 19 को जब आप 7 से डिवाइड करोगे जवाब क्या आएगा, 5। करेक्ट है ये बात, क्लियर है बिल्कुल? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। तो 19 डिवाइड बाय 7 के रिमाइंडर आया 5। ट्यूसडे से 5 दिन गिनो तो Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, तो 5 दिन आपने गिने तो संडे यहाँ पे आएगा आपका दिन as your answer. Is this clear? अच्छा बहुत लोग क्या करेंगे, ट्यूसडे से गिनेंगे sir Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 5 दिन खत्म तो आंसर होगा नेक्स्ट डे मतलब मंडे। अरे एक्स्ट्रा एक दिन क्यों जाना है आपको, आपने यहाँ सारी कैलकुलेशन में उन सबका ध्यान रख लिया है, आपको सिर्फ 5 दिन गिनने सीधे सीधा। तो गिनो ट्यूसडे से, ट्यूसडे सर हमने गिना तो Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, clear हो गया यहाँ पे मामला बिल्कुल सर। चलिए संडे आपका आंसर है, ये बहुत इजीली हो गया, क्वेश्चन नंबर 5 समाप्त। Let's move to next question. Question number 6 क्या कह रहा है, आठ मार्च को उन्नीस सौ छियानवे, नाइनटीन नाइंटी सिक्स को फ्राइडे था। What was the day on आठ मार्च 1993? अब आपको देखो उल्टा जाना है, लेकिन आपको यहां पे आठ मार्च दिया है किसका, 1996 का, कि भैया फ्राइडे है। तो आप बताइए, आप बताइए गुरुजी उल्टा जाके कि 8 मार्च, मैं ऊपर लिख रहा हूं क्योंकि मुझे उल्टा जाना है, पर ये तो ऑब्वियस सी बात है ये तारीख पहले ही आई होगी कैलेंडर में, तो 8 मार्च 1993 सेम डेट पर डिफरेंट ईयर को कौन सा दिन था। अब मैं शुरू कैसे करूंगा इसको, देखो सवाल का जब हम शुरू करेंगे ना जवाब निकालना, तो हम मामला वैसे ही करेंगे जैसे हम नॉर्मली करते हैं। क्या ज्यादा कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन मेरे को तो नहीं जमती है, तो मैं क्या करूंगा, मैं 8 मार्च 1993 को एक्स डे मान लूंगा। ठीक है, मुझे नहीं पता कौन सा दिन, लेकिन मैंने अज्यूम कर लिया कि 8 मार्च 1993 को एक्स डे था। अब मैं अपनी कैलकुलेशन आगे बढ़ाऊंगा, मुझे जाना है एग्जैक्टली सेम डे बट 1996। तो जब मैंने देखा 1994 is 1994 a leap year, divide by 4 करके देखो 94 को, ठीक है 1900 को तो भूल जाओ, 94 को डिवाइड करो, सब हम डिवाइड करेंगे 4 वन ज़ा 4 ना 14, तो लीप ईयर नहीं है, तो एक ऑड डे। 1995 ना ऑब्वियस सी बात है एक ऑड डे। 1996 सर वहां तो पहुंचना है, उसमें कहा 8 मार्च, क्या फेब का महीना हो जाएगा? जी सर, फेब का महीना क्यों पूछते हैं हम, क्योंकि लीप ईयर का जो एडजस्टमेंट है वो फेब के महीने में ही होता है, और अगर आपकी कैलकुलेशन के दौरान फेब का महीना आ जा रहा है तो मतलब आप उसको काउंट करेंगे, अगर नहीं आ रहा है कैलकुलेशन में तो आप काउंट नहीं करेंगे। दो दिन, ठीक है, कुल मिला के कितने दिन हो गए, चार दिन, ठीक है, ये हो गए चार आपके ईयर ईयर के, लेकिन ये तारीख वही चाहिए थी बिल्कुल, तो कुछ ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, वरना हमें फिर मंथ वाइज भी अंदर जाना पड़ता कि मार्च से लेकर अक्टूबर तक सब देखना पड़ता, पर यहाँ पे वो देखने की जरूरत नहीं है। फ्राइडे है, ये फोर दिन थे। अब ये देखो 8 मार्च 1996 को चार दिन एक्स्ट्रा करके आप फ्राइडे को पहुंचे थे, ठीक है, यहां से उल्टा चले जाओ, बाकी सबको आपको तो पता ही है। तो दो दिन मतलब एक फ्राइडे और एक दूसरा हो गया थर्सडे, है ना, उल्टा जाना है आगे नहीं जाना है, इसीलिए थर्सडे पे आया मैं। फिर यहां वेंसडे, यहाँ ट्यूसडे। तो यहाँ बात किस पे खत्म होगी? बात खत्म होगी मंडे पे, कि मंडे प्लस फोर होता तो Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday answer आता। फ्राइडे पर हम उल्टा जा रहे हैं फ्राइडे से, तो हम पहले दो दिन यहाँ एडजस्ट किया हमने, फ्राइडे थर्सडे, फिर ऊपर की तरफ गए, थर्सडे के पहले वेनसडे, फिर ट्यूसडे, फिर मंडे। तो उल्टा चले लेकिन संभल संभल के देख देख के। क्लियर है ये बात? जी सर, कहीं कोई आपत्ति? बिल्कुल नहीं सर। स्क्रीन क्लियर कर लेते हैं। आंसर आया आपका यहाँ पे Monday, that is your final answer. थोड़ा रिवर्स गए हम लेकिन एक लिमिट तक, बहुत ज्यादा नहीं, ठीक है। चलिए स्क्रीन भी क्लियर हो गई। Let's move to next question. अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर सेवन हमसे पूछ रहा है कि 2007 के अप्रैल महीने में किस किस दिन गुरुवार पड़ेगा ये बताओ। थर्सडे किस किस दिन पड़ेगा ये आपको बताना है। कैसे शुरू करेंगे सर? इसमें सबसे प्यारा जो हमारे लिए वो होगा नंबर होगा 2000। क्यों? क्योंकि इस ईयर में जीरो ऑड डेज। अब यहाँ पे 2007 तक जाना है तो 2001 में एक, 2002 में भी एक, 2003 में एक, चार में दो क्योंकि लीप ईयर है, पाँच में एक, छः में भी एक। अब छः के बाद आपको उसमें अप्रैल महीने तक पहुंचना है, ठीक है। तो 2007 के जनवरी महीने के तीन ऑड डेज, फेब महीने के कितने, जीरो, एक ऑड डे की जीरो सर, क्योंकि नॉन लीप ईयर है मतलब 28 का महीना मतलब जीरो फेब तक, ठीक है ना। महीने वाइज जा रहे हैं अपन भैया, पूरे साल के नहीं गिन रहे अपन, ठीक है। मार्च में आपके हो जाएंगे तीन ऑड डेज। अब अप्रैल आपको शुरू करना है क्योंकि अप्रैल में ही थर्सडे कब कब होगा ये पूछ रहा है, तो इसलिए अप्रैल यहाँ पे काउंट नहीं होगा। तो यहां तक का पूरा मामला क्लियर करके जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमें बेसिकली पता चल जाएगा कि अप्रैल के महीने में पहली तारीख को कौन सा दिन होगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब यहां देखिए, गिनो ऑड डेज, तीन, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और दो हो गया तेरह, ठीक है। तेरह का मतलब क्या हो जाएगा, थर्टीन का मतलब सर डिवाइड बाय सेवन किया तो हमारे पास रिमाइंडर आया सिक्स। मतलब आपको अगर यहाँ पे कोई बोलेगा सिक्स मतलब ये वाला जो डे है ना ये है सैटरडे, ठीक है। ये वाला डे कौन सा होगा, ये होगा सेवेंथ मंथ, सेवेंथ ईयर का 2007 में मार्च महीने का लास्ट डे, क्योंकि तीन आउट डेज मतलब लास्ट डे आपने पूरा काउंट कर लिया तो वो हो गया सैटरडे। सर ये अपना आपने एकदम से क्या किया, देखो मैंने क्या किया, 2000 से मैं ईयर वाइज आया, ईयर वाइज से मंथ वाइज आया, मंथ वाइज से मैं डे वाइज आया, और जब मैंने डे वाइज पूरा ऑड डे कैलकुलेट किए तो लास्ट में आंसर आया कि भैया सिक्स ऑड डेज हैं। तो जो लास्ट डे था उस दिन 31 तारीख मार्च महीने का, जो तब 7 तारीख थी, वो उस दिन था सैटरडे। तो कोई अगर मुझसे पूछेगा तो भैया पहली अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल को दिन होगा संडे।
अब मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए सर कुल मिला के देखा जाए तो मामला है थर्सडे तक पहुंचने का। तो अब मैं इसके अंदर जाऊंगा, मतलब हर एक दिन पे। तो दो अप्रैल को भैया मंडे होगा, बिल्कुल सर। तीन अप्रैल को, अब मैं देखो तीन अप्रैल को जाऊंगा अगर मैं, तो तीन अप्रैल को हो जाएगा ट्यूसडे, चार अप्रैल को वेडनेसडे और लास्ट में पांच अप्रैल को आएगा आपका थर्सडे फाइनली। अब यहां से तो सात सात का मामला है, तो सात अब प्लस सेवन कर दोगे तो अगला थर्सडे मिल जाएगा, सात पांच कितना हो जाएगा, बारह अप्रैल को क्या मिल जाएगा, थर्सडे मिल जाएगा। कि भाई अब तो हफ्ते हफ्ते चलेगा थ, भाई थर्सडे हफ्ते में एक ही बार तो आता है। प्लस सेवन कर दोगे तो उन्नीस तारीख को अगला थर्सडे मिल जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद आप आगे बढ़ोगे तो 19 और 7 कितना हो जाएगा, 19 प्लस सात और दो या 9 और 7 कितना हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ोगे तो 9 और 7 हो जाएगा 26, नहीं सर 20 सात जोड़ते 27, हाँ 19 सात हो जाएगा 26 अप्रैल को आपको आपका अगला थर्सडे मिलेगा। अब 26 और 7 जोड़ोगे तो आपके दिन हो जाएंगे कितने सर, 26 और 7 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 33, लेकिन अप्रैल होता ही 30 का महीना है तो आप इसके आगे नहीं बढ़ोगे। तो आपका जवाब होगा कि 5 अप्रैल, 12 अप्रैल, 19 अप्रैल और 26 अप्रैल, इन चार दिनों के आपके हो जाएंगे थर्सडे। तो अप्रैल का महीना 2007 का जो होगा उसमें 5 तारीख, 12 तारीख, 19 तारीख और 26 तारीख को आपको देखने को मिलते हैं आपके थर्सडे, ठीक है। पांच थर्सडे आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। चलिए स्क्रीन क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन हमने समाप्त किया आसानी से। एक बार क्विकली हम क्वेश्चन नंबर एट की ओर मूव करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन एट हमसे क्या बोल रहा है, क्वेश्चन एट हमसे बोल रहा है कि भैया 1999 में मई के महीने में कितने शनिवार पड़े थे आपको ये बताने हैं। 1999 मई का महीना, ठीक है। अब इसमें दो तरीके हैं। पहला तरीका कि आप 1900 से शुरू करो, मतलब कहाँ से 1600 से 1900 पे आओ, 1900 से 1999 पे आओ, फिर उसके बाद मई के महीने में आओ, उसके बाद शनि शनिवार गिनो, सैटरडे गिनो, पहला निकाल के, एक तरीका। सेकंड ऑप्शन 2000 में आपको पता है जीरो ऑड डेज होते हैं, तो 2000 आपका परफेक्ट मंडे से शुरू होगा, उसमें आप उल्टे चले जाओ तो आपको फिर मई के महीने तक पहुंच जाओगे, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं है, बिल्कुल नहीं सर, हम दोनों तरीके देखेंगे। पहले हम 1600 वाला ट्राई करेंगे, उसके बाद हम आएंगे 2000 वाले पे। दोनों में से आपको जो ज़्यादा इजी लगे आप उसको अप्रोच कर सकते हैं, जिसमें आपको कंफ्यूजन कम हो, ठीक है। बाकी समय का तो ऐसा है भैया, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना समय आपका कम लगेगा, ठीक है। This is all about practice. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले किसकी बात होगी, 1600 वाले तरीके की बात होगी, मतलब 1600 ईयर की। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो शुरू करेंगे हम वहां से 1600 एक लाल एक ब्लू हो गया, कोई बात नहीं, अपन लोग भैया इरेजर है अपने पास, पेन है, सब है। तो अपन ने देखा यहाँ पे 1600 में जीरो लीप ईयर, जीरो वाले ऑड डेज आपको पता है क्योंकि डिविजिबल बाय 400 है, ठीक है। 4 और 100 से डिवाइड होना, 4 और 100 में से किसी एक से डिवाइड होना और 400 पूरे से डिवाइड होने में फ़र्क होता है। तो आप इसको जब चेक करेंगे तो 400 से डिवाइड हो रहा है कि नहीं ये चेक करना, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए इसके बाद आपने क्या पढ़ा है कि सर हर 100 साल में 5 ऑड डेज, ठीक है, एक सेंचुरी में 5 ऑड डेज, 1600 के बाद वाली मतलब जो अगली होगी 1700 में 5, 1800 में 5 और 5 10 3, 1900 मतलब 15 मतलब 1, तो 3 साल बाद आपका एक ऑड डे होता है। तो ये हो जाएगा 1900 में एक ऑड डे। अब 1900 के अंदर आपको कहाँ घुसना है, 1999 में मई के महीने में। तो पहले 1999 में जब आप घुसोगे तो 1998 तक का हिसाब करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे टिल 1998, ठीक है। अब 1998 में कितने लीप ईयर, तो सर हम अगर गिनेंगे डिवाइड बाय 4 करके, 98 को डिवाइड बाय 4 करेंगे तो 4 टू ज़ा एट, एटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, दो बचेगा। तो मतलब कितना हो गया, फोर टू ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, चौबीस, तो चौबीस दूनी हो गए अड़तालीस, वो हो गए 48 बचे। और 1998 में से आप माइनस करोगे 24, क्या कर रहे हो सर आप, ये कुछ माइंड में कैलकुलेशन क्यों करते हो सर, को समझ ही नहीं आता है। चलो ये देखो 98 में 24 लीप ईयर, 24 क्या लिखे आपने, लीप ईयर, बचे हुए कितने यहाँ पे 8 में से 4 गया 4, 74 नॉन लीप ईयर मतलब ऑर्डिनरी ईयर, इनके 74 डेज हो गए और ऑड इनके हो गए 48, 8 4 हो गया 12, 7 4 11, 1 12, 122, ठीक है। तो 122 डिवाइड बाय 7 किया हमने, 122 डिवाइड बाय 7 किया हमने टू चेक आउट कितने ऑड डेज होंगे। तो आपने देखा 122 डिवाइड बाय 7 करने पर सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे आया कितना पाँच, फिफ्टी टू, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, बचा कितना गुरुदेव, तीन बचा ना, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, तीन बचा। तो तीन दिन हो गए यहाँ पे आपके ऑड डेज। देखो पूरा मामला किसका है मेरे लाल, ऑड डेज निकालने का बस। तो यहाँ पे आ गए तीन। अब आ जाओ 1999 के अंदर, तो जनवरी 1999, जनवरी 1999 में आपको मिलेगा तीन ऑड डेज। फेब में आपको मिलेंगे क्योंकि ये क्या है, नॉन लीप ईयर है, तो जीरो ऑड डेज। मार्च में आपको क्या मिलेंगे, मार्च में आपको मिलेंगे तीन ऑड डेज। मार्च के बाद अप्रैल में दो ऑड डेज। अब मई का आपको शुरू से बताना है, मई में शनिवार गिनने तो पहली तारीख को क्या होगा उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे आप देखोगे, आप आंसर निकालोगे तो तीन तीन छः तीन नौ और तीन बारह, बारह आपके ऑड डेज आए, बारह माइनस सात किया, सात और पांच हो गया बारह तो आपके पास फाइव डेज हो रहे हैं ऑड, कुल मिला के फाइव ऑड डेज, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है सर कि अगर मैं गिनूंगा तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, five odd days, Friday मतलब मतलब अप्रैल का जो आखिरी दिन है तीस अप्रैल को आपका दिन होगा फ्राइडे। ये क्लियर है सारे ऑड डेज गिनने के बाद। अब आप घूमेंगे, घुसेंगे अंदर मई के महीने में, तो पहला ही दिन फर्स्ट ऑफ मे आपको मिल जाएगा, फर्स्ट ऑफ मे आपको मिल जाएगा सैटरडे। फ्राइडे यहां पे निपट गया, पांच ऑड डेज से पांच ऑड डेज को मैंने काउंट किया तो फ्राइडे यहां पे निपट गया। तो कुल मिला के मामला कहां तक बच गया, मामला हो गया भैया अपना यहां तक समाप्त कि भैया तीस अप्रैल को फ्राइडे था। अब आप पहली मई को गए सैटरडे, ठीक है, आपको शनिवार ही गिनने थे तो हर सात दिन में सात और एक आठ मई को मिलेगा आपको सैटरडे, फिर आठ सात हो जाएगा पंद्रह मई को मिलेगा आपको सैटरडे, पंद्रह और सात को हो जाएगा कितना, पंद्रह और सात सात पांच बारह, बाईस मई को मिलेगा आपको सैटरडे, सात और दो नौ, उनतीस मई को मिलेगा आपको सैटरडे, ठीक है, क्लियर है ये। सेवन आप ऐड करते गए, सेवन ऐड करते गए तो आपको एक तारीख, आठ तारीख, पंद्रह तारीख, बाईस तारीख और उनतीस तारीख को क्या मिलेगा, सैटरडे मिलेगा मई के महीने में। ये हो गया एक तरीका। दूसरा रिवर्स वाला तरीका है जिसमें आपको पता चलेगा कि भैया जो आपका ये है अपना दो हज़ार है उसमें तो एक भी ऑड डे नहीं होता है। अब आप रिवर्स जाओगे तो आपको पता चलेगा कि 1999 में एक ऑड डे होता है, तो 1999 में एक ऑड डे, 1998 में कितना होता है सर, उसमें भी एक ही ऑड डे होता है, फोर से डिवाइड नहीं होगा वो, तो एक ही ऑड डे। तो इस तरीके जब आप कहानी शुरू करोगे तब भी आपको आपका जवाब मिल सकता है। वो अब मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, कुछ आप भी करो, अपने हिसाब से प्रयास करो, सीधे तरीके से करोगे तो भी कुछ ज़्यादा समय तो लगा नहीं है। तो भैया मर्जी आपकी है, आपको क्या बेटर सूट कर रहा है। Is this clear? Ji sir. Any problem? No sir. बहुत बढ़िया, चलिए आंसर आ गया आपका। आप देख लो नौ नौवा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नाइन्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, राहुल जी का बर्थडे आता है सैटरडे फिफ्थ जून को। मेरा बर्थडे नहीं है, कोई और राहुल है भैया, दुनिया में एक ही नहीं हूं मैं, मेरा नाम तो इतना कॉमन है कि मतलब क्या ही बताऊं, आपको पता ही होगा वैसे तो, राहुल नाम बहुत कॉमन है, हर कहीं आ जाता है। तो राहुल का बर्थडे आता है शनिवार फिफ्थ जून को। On which of the day week will be Radhika's birthday in the same year, उसी साल if Radhika was born on thirteenth September. मतलब कुल मिला के मामला यह है कि अगर जून में पांच जून को आपको शनिवार का दिन मिल रहा है तो बताइए उसी साल सितंबर में तेरह तारीख को कौन दिन होगा, ये आपको पता लगाना है। तो चलिए जून पांच, जून के महीने में कितने दिन सर? तीस दिन। एक बार चेक कर लो, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून। सर छोटे बच्चे होगा क्या ऐसे जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, भैया जिसमें आपको कॉन्फिडेंस आ जाए आप वो तरीका यूज करें, मुझे इसी में आता है भैया। तो जून में तीस दिन, पांच निपट गए, बचे कितने? पच्चीस, ठीक है। और इसके बाद फिर आपके जुलाई के कितने हो जाएंगे सर? तीन ऑड डेज। वैसे जून के भी ऑड डेज निकाल सकता हूं मैं, सात या इक्कीस, इक्कीस और चार हो जाएगा पच्चीस, तो ये हो जाएगा, यहाँ पे आप लिख सकते हो सिंपल कैलकुलेशन के लिए चार। चलिए जुलाई के तीन, अगस्त के तीन, सितंबर के तेरह, मतलब ये हो जाएगा छः। छः क्यों भैया? सर ये जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर में यूं तो लिखा है तेरह, लेकिन जब आप सेवन से करोगे इसको सॉल्व तो छः एक्स्ट्रा रिमाइंडर बचेगा, वही हमारे लिए काम का है। चलिए छः और चार दस, तीन और तीन छः, दस और छः हो गया सोलह। अब आप जब सोलह को करोगे सॉल्व कैसे सर? सेवन और डिवाइड बाय टू, सेवन और रिमाइंडर आ गया टू, ठीक है ना। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर आया आपका टू, तो भैया प्लस टू करना, तो शनिवार प्लस टू, सोमवार तो क्या थर्टीन सितंबर को मंडे होगा? बिल्कुल सर, अगर ऐसे देखा जाएगा शनिवार है प्लस टू करना है तो संडे मंडे, तो हमारा आंसर होना चाहिए सोमवार सितंबर तेरह तारीख को बर्थडे है राधिका दीदी का, ठीक है। हैप्पी बर्थडे दीदी एडवांस में। राहुल भैया पार्टी कब दे रहे हो? पाँच जून, अभी तो भैया जून का महीना चल ही रहा है, तारीख निकल ही गई है, तो भैया आप देख लो अब क्या करना है। चलो स्क्रीन क्लियर, आंसर आया मंडे, हमने खत्म कर दिया। क्वेश्चन नंबर टेन देखो अब क्या बोल रहा है आपसे। सवाल नंबर दस अब आपसे बोल रहा है, बहुत ही क्लियर तरीके से पूछ रहा है, सीधे सीधे आपसे, इतनी सारी कहानी लिखने के बाद I know, पर पहले कहानी पढ़ते हैं क्या कह रहा है। इंडियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने, अरे यार किसकी याद दिला दी, has announce a complete lockdown, याद आया? बिल्कुल sir, for entire country for the midnight of 29 25th March 2020 till the midnight of 14th April 2020 due to pandemic. Okay, but keeping in view the grim situation, the lockdown was for until 3rd May. Calculate the total number of days for which the lockdown lasted. अब आपको 25 तारीख से लेकर थर्ड मई तक कितने दिन लॉकडाउन रहा ये कैलकुलेट करना है पहला, फिर दिन बता दिया तो उसके हिसाब से फिर आपको बताना है थर्ड मई को कौन सा दिन होगा। चलो यहां देखो, Midnight of twenty fifth March मतलब मतलब 25 तारीख को रात 12 बजे। अब 25 तारीख को जैसे ही रात 12 बजेंगे तारीख क्या हो गई? 26, ठीक है। फ्रॉम लिखा ना ऑफ मिडनाइट ऑफ 25 मार्च, मतलब तारीख हो गई 25 की 26। पहले तो ये डिसाइड करो सर, अब यहाँ तो अंग्रेजी का खेल है समझने वाले पे। तो देखो मिडनाइट ऑफ 25 मार्च मतलब 25 मार्च को रात्रि 12 बजे, मतलब आप 25 तारीख शुरू हो रही तो आप 25 को काउंट करेंगे। अब 25 से लेकर 31 कौन दिन हो गए? 6 दिन ये हो गए भैया, कौन से महीने के? मार्च महीने के। तो मार्च के हो गए आपके पास 6 दिन, ठीक है। तो मार्च में 6 दिन लॉकडाउन, अप्रैल में पूरा महीना अर्थात कितने दिन? तो सर अप्रैल में पूरे 30 दिन, ठीक है ना। कहां से भैया? अप्रैल में 30 दिन तो होते हैं, चेक कर लो, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, गड्ढे में गिर रहा है मतलब 30 दिन होंगे। फिर फिर आए सर मई, मई में third day till third of May. अब थर्ड ऑफ मई हम पूरी मान लेते हैं भैया, तो मई में 1 2 3 दिन, तो हमारी गणना के हिसाब से 36 और 6 और 3 9, 39 डेज आपका चलेगा लॉकडाउन, ठीक है। क्लियर है ये? हाँ जी सर। अब आपसे सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? सेकंड क्वेश्चन में पूछ रहा है कि यदि 25 मार्च को वेंसडे था तो थर्ड मार्च को कौन सा, थर्ड मई को कौन सा दिन पड़ेगा, ये पूछ रहा है। मुश्किल है का क्या? नहीं सर, आपने डेज निकाले, बस और डेज कैलकुलेट करो और आंसर बताओ। चलिए अब 39 को जब मैंने 7 से डिवाइड किया तो आपको मिलेंगे 4 ऑड डेज, तो आपको करने हैं वेंसडे से 4 ऑड डेज काउंट। तो थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, 4 दिन गिनो, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। तो थर्ड ऑफ मई को हमारे हिसाब से प्रोबेबली होगा संडे, 4 मई को मंडे से आपका वापस से सारा ये खुल गया था। सवाल के हिसाब से असल कहानी कुछ और थी, उसकी हम चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास अभी गणित का काम बाकी है और कोई काम तो है नहीं। चलिए ठीक है, इसी के साथ हम करेंगे स्क्रीन को clear and we move to next question. चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन है ही नहीं सर, एक्सरसाइज खत्म हो गई। चलिए एक्सरसाइज खत्म हो गई, हमने यहाँ पे किए कैलेंडर के बहुत सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस। ऐसे और सेशंस और लेक्चर्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एवं हमारी वेबसाइट और ऐप को फॉलो करें। आप इन बच्चों की तरह मेहनत करके अच्छे परसेंटेज ला सकते हैं और आपका फोटो भी एक दिन हमारी वेबसाइट या ऐप पे आ सकता है। तो बस बहुत सारी मेहनत कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। इसके अलावा हमें आप सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पे आपको मिलता है बहुत सारा फन लर्न कंटेंट, वो भी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी भी जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हमारे सारे वर्टिकल्स आपको सतत हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराते रहेंगे, चाहे इंग्लिश मीडियम में हो चाहे हिंदी मीडियम में। हाई क्वालिटी एजुकेशन देना हमारा जिम्मेदारी है, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है अच्छे से पढ़ाई करना, पूरी शिद्दत लगन से मेहनत करना और अपने एग्जाम्स में सक्सेसफुल होना। अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। Stay home, stay safe, take care, bye, good day, see you soon, नमस्ते and thanks for watching, bye bye.